नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों क्लास 8 के स्टूडेंट के डिमांड पर 16 मार्च को होने वाले गणित विषय का जो एग्जाम होने वाला है उसका top most VVI 50 MCQ type questions देखने वाले, जो कि आपके मॉडल पेपर से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं और एक एक क्वेश्चन को बारीकी से डिटेल के साथ बताया जाएगा ताकि कहीं से भी घुमा के क्वेश्चन पूछे आपका एक भी क्वेश्चन ना छूटे। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन आप जानते हैं कि पचास क्वेश्चन पूछा जाएगा और मात्र कितना समय मिलने वाला है, एक घंटा आपको समय मिलने वाला है। तो एक एक क्वेश्चन को बारीकी से समझते चलिएगा, समय काफी कम है, एक ही दिन में सारा पेपर लिया जा रहा है। Jac Board सोचते हैं कि क्लास 8 के स्टूडेंट बाहुबली है और आप लोग को ये बाहुबली वाला काम करके दिखाना है। तो चलिए कोई बात नहीं है, आप लोग बाहुबली हैं, प्रूफ भी करके दिखा दीजिएगा, ठीक है, हम किसी से कम नहीं। तो टोटल क्वेश्चन देख सकते हैं 50 क्वेश्चन पूछा गया है और इसमें जो है हर एक प्रश्न का उत्तर देना आप लोगों के लिए अनिवार्य है। हर एक प्रश्न के लिए आपको कितना अंक दिया जाएगा, एक अंक दिया जाएगा, ठीक है। और आपको सही विकल्प का चयन करना है। अगर आप भूल से कोई गलत ऑप्शन टिक कर दिए तो माइनस में नंबर नहीं जाएगा, ठीक है, नंबर नहीं काटा जाएगा। तो पहला क्वेश्चन देख सकते हैं, एक एक क्वेश्चन को डिटेल से समझते चलिएगा, मैं एक एक क्वेश्चन को बारीकी से समझाने वाला हूं। तो जो बच्चे समझने के लिए आए उस वीडियो को लगातार देखें और जो बच्चे डायरेक्ट आंसर देखने के लिए आए तो वो नहीं देखे, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों आज का पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख सकते हैं क्या पूछा गया है, पांच का गुणात्मक प्रतिलोम, जिसको हम व्युत्क्रम भी कहते हैं, इसको इंग्लिश में कहते हैं मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स भी कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा दोस्तों, इसका परिभाषा सबसे पहले आपको याद होना चाहिए, तभी आपको यह कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। याद रखिएगा, जब दो संख्याओं का गुणनफल एक हो तो वे जो संख्याएं होती है दोनों, वो क्या कहलाती है, एक दूसरे की व्युत्क्रम कहलाती है, यानी गुणात्मक प्रतिलोम कहलाती है। जैसे मान लीजिए हम एग्जाम्पल के लिए लेते हैं, कोई संख्या हम लिए ए बटा बी और दूसरा संख्या को लिए बी बटा ए, ठीक है, तो इन दोनों को गुना कीजिएगा तो आएगा ए बी बटा ए बी, ठीक है। और हमने पढ़ा गुणात्मक प्रतिलोम का क्या परिभाषा पढ़ा कि जब दो संख्याओं का गुणनफल एक हो, जब दो संख्याओं का गुणनफल एक हो तो वे दोनों संख्याएं एक दूसरे का व्युत्क्रम यानी गुणात्मक प्रतिलोम कहलाती है। तो देखिए ये दो संख्याएं लिए यहां पे और दोनों संख्याओं का गुणनफल किए और इन दोनों संख्याओं का गुणनफल हमको क्या प्राप्त हो रहा है, काटने पर एक प्राप्त हो रहा है। तो दो संख्याएं ले, ऐसी दो संख्याएं लिए जिसको गुना करने पर हमें गुणनफल क्या प्राप्त होता है, एक प्राप्त हो, तो वो क्या कहलाएगी, आपका गुणात्मक प्रतिलोम कहलाएगी। लेकिन क्वेश्चन में आपको बोला है क्या निकालने के लिए, देख सकते हैं पांच का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा। तो भैया आसानी से आप निकाल सकते हैं, इसका मैं एक ट्रिक भी आप लोगों को बता दे रहा हूं, आप आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए पांच है, उसका कौन सा गुणात्मक प्रतिलोम होगा नहीं दिया हुआ है, उसको x मान लेते हैं। और जानते हैं दो संख्याओं का जो गुणात्मक प्रतिलोम होता है वो क्या होता है, एक होता है, है ना। क्या होता है, दो संख्याओं का गुणात्मक प्रतिलोम एक होता है। तो यहां पे अगला जो संख्या होगा वो क्या होगा, तो इसके नीचे कुछ नहीं है, अगर x का मान आपको निकालना है यानी पांच के नीचे कुछ नहीं तो क्या मानेंगे, एक है, पांच के नीचे कुछ नहीं तो एक है। और अगर गुना अगर इस साइड जाएगा, गुना अगर आपका इक्वल के इस साइड जाएगा तो नीचे वाला ऊपर हो जाता है और ऊपर वाला कहां आ जाता है, नीचे। तो that means आपका निकलेगा एक बटा पांच। क्या निकलेगा, एक बटा पांच, यानी पांच के साथ और एक कौन सा संख्या है जिसको गुना करने से हमें एक प्राप्त होगा, वो है एक बटा पांच। एक बार चेक कर लीजिए आप लोग, ठीक है, देख सकते हैं पांच इंटू एक बटे पांच क्या होगा, एक आना चाहिए, तो काटिए पांच से पांच, तो देखिए एक प्राप्त हो रहा है। तो पांच का गुणात्मक प्रतिलोम कौन है, एक बटा पांच है। याद रखिएगा परिभाषा, जब दो संख्याओं का गुणनफल एक हो तो वे दो संख्याएं एक दूसरे का व्युत्क्रम यानी गुणात्मक प्रतिलोम कहलाती है, जिसे इंग्लिश में मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कहते हैं। याद रखिएगा। एक ट्रिक मैं आप लोगों को बता दे रहा हूं, जब भी आपका खाली सिंगल नंबर दिया रहे तो उसको ऐसे लिख दीजिएगा एक बटा पांच, खाली पांच दिया था तो एक बटा पांच, ठीक है। तो जैसे इसको आप एक ट्रिक से याद रख सकते हैं, मान लीजिए वो संख्या x है तो उसका गुणात्मक प्रतिलोम बोलेगा तो आप क्या लिख दीजिएगा, एक बटा एक्स लिख दीजिएगा, ठीक है। अगर हो सके यहाँ पे एग्जाम में खाली पांच ना लिखकर आपको बट्टा में दिया जाए, जैसे आपको बोले दो बटा तीन का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा, ठीक है, यानी हम इसको मान सकते हैं क्या, एक्स बाई वाई, क्या मान सकते हैं, एक्स बाई वाई। अगर बट्टा में दिया रहे तो आपको कुछ नहीं करना, बस संख्या को पलट देना है, यानी वाई बाई क्या कर देना है, एक्स करना है, याद रखिएगा, ठीक है। तो इसका अगर गुणात्मक प्रतिलोम होगा तो इसका क्या हो जाएगा, तीन बटा दो हो जाएगा, उल्टा कर देना है, नीचे वाला का वैल्यू ऊपर, ऊपर वाला का वैल्यू नीचे, ठीक है। क्लियर हो गया इस चीज, इस चीज को याद रखिएगा आप लोग कॉन्सेप्ट दिमाग में, ठीक है। आप लोग बताइएगा अगर मैं यहाँ पे पांच के जगह क्या कर दूं, तीन बटा दो कर दूं, तो इसका गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा नीचे बताइएगा। ट्रिक याद रखिएगा, जब खाली x रहे, एक संख्या रहे तो उसका गुणात्मक प्रतिलोम एक बटा एक्स होगा। जब अगर बट्टे पे रहे दो संख्याएं तो उसको कुछ नहीं करना है, नीचे वाला को ऊपर कर दीजिए, ऊपर वाला को नीचे कर दीजिए। ये दोनों ट्रिक आप याद रखिएगा जब गुणात्मक प्रतिलोम निकालिएगा तो, ठीक है। क्लियर हो गया ये चीज। अब आप लोगों का जरूरी नहीं है कि एग्जाम में आप लोगों को खाली गुणात्मक प्रतिलोम ही निकालने दे, हो सके आपको योज प्रतिलोम के बारे में निकालने दे। तो योज प्रतिलोम क्या होता है भैया, इसको भी समझ लीजिए। जब दो संख्याओं का योग शून्य हो तो वे दो संख्याएं एक दूसरे की योज प्रतिलोम कहलाती है। क्या बोले, जब दो संख्याओं का योग शून्य हो, जीरो हो, तो वे दो संख्याएं एक दूसरे का योज प्रतिलोम कहलाती है, याद रखिएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए माइनस दो का योज प्रतिलोम निकालने बोला, इसको इंग्लिश में कहते हैं एडिटिव इनवर्स कहते हैं, ठीक है। तो यहां पे मान लीजिए दो संख्याओं का योग, ठीक है, ऐसा दो संख्या है जिसका योग क्या हो, जीरो हो, इक्वल में क्या हो, जीरो। एक गुणात्मक प्रतिलोम में इक्वल में क्या था, एक था, लेकिन योज प्रतिलोम में क्या होगा, जीरो होगा। ऐसी दो संख्याएं लेना है जिसका योग क्या होना चाहिए, जीरो। तो देखिए प्लस माइनस कट जाएगा, आंसर क्या बचेगा, जीरो, जीरो बराबर जीरो हो रहा है, है ना। तो ऐसा दो संख्या लेना है जिसका क्या हो, ऐसी दो संख्याओं का योग करना है आपको जिससे हमें क्या प्राप्त हो, शून्य प्राप्त हो, तो वो योज प्रतिलोम कहलाएगा, ठीक है। तो उसी प्रकार जैसे अगर आपको दे दे एग्जाम में दो, ठीक है, दो के साथ और क्या जोड़ें कि हमको शून्य प्राप्त हो। तो ऐसा हो सकता है, मान लीजिए जो दो के साथ एक भी बैठाइएगा तो तीन हो जाएगा ना, हो तो नहीं सकता है। तो आपको यहाँ पे क्या लॉजिक लगाना होगा, दो है यहाँ इक्वल जीरो, योज प्रतिलोम का बात कर रहे हैं हम, क्या बात कर रहे हैं, योज प्रतिलोम का, ठीक है। तो यहाँ आपका एक ही उपाय हो सकता है, अगर हम यहाँ पे क्या दे, माइनस दो बैठाएं। अब देख लीजिए प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस बराबर जीरो, तो जीरो बराबर जीरो आ रहा है, यानी वो संख्या क्या है, माइनस दो है, जिसको दो के साथ जोड़ने पर क्या होगा, शून्य प्राप्त होगा, ठीक है। ऐसे डायरेक्ट जोड़ दीजिएगा तो दो और दो चार हो जाएगा ना, यानी आपको शून्य करना है तो माइनस दो बैठाना पड़ा, माइनस माइनस क्या हो, प्लस माइनस क्या हो गया, माइनस हो गया, है ना। याद रखिएगा इस चीज को, ठीक है, कॉन्सेप्ट क्लियर रखना है। आप लोग नीचे बताइएगा, अगर मैं योज प्रतिलोम निकालने के लिए अगर माइनस तीन दूं तो यहाँ पे कौन सा संख्या बैठाए कि हमको जीरो प्राप्त होगा, नीचे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, योज प्रतिलोम और गुणात्मक प्रतिलोम। जरूरी नहीं है कि गुणात्मक प्रतिलोम दिया है एग्जाम में, यहाँ पे मॉडल पेपर में, तो एग्जाम में आपका योज प्रतिलोम ना दे, ठीक है। तो इसलिए दोनों को क्लियर रखिएगा। इसी तरह से कॉन्सेप्ट हम लोग एक एक चीज को समझते चलेंगे। बस आप लोग जो है अपना भरपूर प्यार और सपोर्ट दीजिए। क्लास एट में जो है कम समय में जो हम लोग गर्दा उड़ा देंगे, ठीक है, कोई टेंशन मत लीजिए। एक एक क्वेश्चन को एकदम बारीकी से समझते चलेंगे, ठीक है, जीरो से हीरो। क्वेश्चन नंबर टू देख सकते क्या बोला है, दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्याएं होगी। तो मान लेते हैं दो परिमेय संख्या, एक यहाँ पे क्या लिख देते हैं हम, मान लीजिए एक लिखते हैं और यहाँ लिख देते हैं दो, ये दो परिमेय संख्या है। अब दो परिमेय संख्या के बीच कि, कितनी परिमेय संख्या हो सकती है, अगर हम ऐसे लिखे एक पॉइंट एक, एक पॉइंट दो, ऐसे करके जा सकते हैं, कहाँ तक जाएंगे, एक पॉइंट नौ तक जाएंगे, उसके बाद दो आ जाएगा। फिर हो सकता है कि हम एक पॉइंट एक के बाद एक पॉइंट एक ले ले, एक पॉइंट दो एक, ऐसे करके हम बढ़ा सकते हैं, ऐसे एक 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 ऐसे बढ़ते जाएगा। यानी हम कितना भी संख्या बढ़ाते जाएं इन दोनों के बीच अनंत संख्या हम बैठा पॉइंट में बैठा बैठा के क्या कर सकते हैं, और बड़ा कर सकते हैं। That means दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्या हो सकती है, कोई बता सकता है? एग्जैक्टली नहीं बता सकता है। पॉइंट के अंदर पॉइंट, फिर पॉइंट के बाद हम ऐसे भी लिख सकते हैं one point one two three four, ऐसे करके संख्या को हम तो बढ़ा सकते हैं, ठीक है, लगातार। तो इसका मतलब आपको समझना है कि दो परिमेय संख्याओं के बीच अगर कोई बोले कितनी परिमेय संख्या होगी, तो याद रखिएगा कितनी होगी, अनंत होगी। कितनी होगी, अनंत होगी। इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है। क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या पूछा है। गुणनफल एक प्राप्त करने के लिए नौ बटे तेईस को किससे गुना करना होगा। देखिए गुणात्मक प्रतिलोम से रिलेटेड ही क्वेश्चन पूछ दिया। आपके पास नौ बटा क्या है, नौ बटा तेईस है, है ना, यहाँ पे नौ बटा तेईस। आपको क्या बोला है कि गुणनफल क्या प्राप्त करना है, प्राप्त जब बोला है तो इक्वल में क्या बैठाइएगा, एक बैठाइएगा। आप इसके साथ क्या गुना करें कि हमको क्या प्राप्त हो, एक प्राप्त हो। तो एक रूल हमने पढ़ाया था आप लोगों को, याद होगा, अगर सिंगल नंबर दे तो क्या कर देना, एक बटा एक्स लिख देना।
अगर बट्टा में नंबर दे एक्स बाई वाई रहेगा तो कुछ मत करना, क्या सिखाए, उल्टा कर देना। क्या हो जाएगा यहाँ पे, वाई बाई एक्स हो जाएगा। That means यहाँ नौ बटा तेईस लिखा है तो हमको क्या लिखना पड़ेगा यहाँ पे, तेईस बटा नौ। देखिए तेईस से तेईस कट जाएगा, नौ से नौ कट जाएगा, क्या बचेगा एक, एक का बराबर एक आया, ठीक है। तो वो संख्या क्या है, जब भी मैंने कहा कि जब बट्टा में दे और गुणनफल एक प्राप्त करने का बात करें तो अगर इस फॉर्मेट में दिया हो एक्स बाई वाई के फॉर्मेट में तो आपको क्या लिखना है, वाई बाई एक्स लिख देना है, ठीक है। यानी नौ बटा तेईस दिया है तो आप क्या लिख दीजिएगा, तेईस बट्टे नौ। क्लियर हो गया ये चीज, ठीक है। तो कहाँ दिख रहा है आपको तेईस बटे नौ, ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एकदम डिटेल से भी बताएंगे और ट्रिक भी बताएंगे ताकि कम समय में आप लोग जो है अधिक क्वेश्चन सॉल्व करके आए, ठीक है। चलिए आगे दिया है, देखिए व्युत्क्रम पूछा है। व्युत्क्रम बोले या गुणात्मक प्रतिलोम बोले, दोनों का मतलब एक ही होता है। क्लियर है ये चीज? व्युत्क्रम बोले या गुणात्मक प्रतिलोम बोले, दोनों का मतलब एक ही होता है। ट्रिक क्या सिखाया अभिषेक सर ने कि जब खाली सिंगल नंबर हो, जैसे उसमें क्या था, खाली पांच था, तो आपने क्या लिखा था, एक बटा पांच सिखाया गया था। क्या सिखाया आप लोग को, जब भी व्युत्क्रम बोले, गुणात्मक प्रतिलोम बोले, अगर सिंगल नंबर दिया है तो उसको बट्टे में लिख देना एक बटा एक्स। अगर आपका बट्टा में दिया हुआ है, एक्स बाय वाई के फॉर्मेट में दिया है, तो गुणात्मक प्रतिलोम या व्युत्क्रम निकालने बोले कुछ नहीं करना, आपको क्या करना है, संख्या को पलट देना है, यानी वाई बटा एक्स हो जाएगा। तो यहाँ देखिए बट्टा में दिया है तीन बटा पांच दिया है, तो that means व्युत्क्रम निकालना है, तो क्या हो जाएगा, पांच बट्टा तीन हो जाएगा। तो आपको खोजना है पांच बट्टे तीन कहाँ है, चलिए खोजते हैं। ऑप्शन नंबर ए पहले हमको मिल गया पांच बट्टे तीन, तो option number A is the correct answer, ठीक है। व्युत्क्रम में मैंने क्या बताया कि जब दो संख्याओं का गुणनफल क्या हो, एक प्राप्त हो, तो वो व्युत्क्रम में होता है ना। तीन बटा पांच था, इसका उल्टा हमने क्या लिखा, पांच बटा तीन। अब देखिए एक प्राप्त हो रहा है कि नहीं, तीन से तीन कट जाएगा और यहाँ पांच से पांच कट जाएगा, तो बचेगा क्या, एक, तो एक बराबर एक हो रहा है, ठीक है। गुणनफल क्या प्राप्त हो रहा है, एक प्राप्त हो रहा है। देखिए दोस्तों इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया क्वेश्चन नंबर फाइव, बोला है समतुल्य परिमेय संख्या निकालने के लिए, ठीक है। तो देखिए समतुल्य को इंग्लिश में बोलते हैं इक्विवेलेंट रेशनल नंबर के यहाँ पे बात किया है। तो समतुल्य परिमेय संख्या क्या होती है, वे परिमेय संख्या होती है जिसका मान जो होता है समान होता है, लेकिन इन्हें अक्सर विभिन्न रूपों में दर्शाया जाता है, ठीक है। जैसे हम जानते हैं कि किसी भिन्न के अंश और हर को एक ही धनात्मक पूर्णांक से गुना या विभाजित करते हैं तो भिन्न का मान जो है वो बदलता नहीं है, बल्कि दिए गए मान को भिन्न जो हमको अलग अलग समतुल्य जो है भिन्न प्राप्त होता है। जैसे मान लीजिए यहाँ दो बटा तीन है, ठीक है। अब इसके साथ कोई भी हम धनात्मक पूर्णांक ले लेते हैं, मान लेते हैं हम यहाँ पे दो ही लेते हैं, ऊपर भी दो से गुना करते हैं, नीचे भी दो से गुना करते हैं, तो हमको क्या प्राप्त होगा, दो दूनी चार, तीन दूनी छः। अब यही दो बटा तीन को और किसी धनात्मक पूर्णांक से लेते हैं, जैसे तीन से करते हैं, ऊपर भी तीन से गुना करते हैं, नीचे भी तीन से, तो तीन दूनी छः, तीन तिया नौ।
अब इसको क्या बोले कि हम कोई भी मान लेंगे, धनात्मक पूर्णांक लेंगे, लेकिन इसका जो भिन्न होगा, इसका जो हम फ्रैक्शन करेंगे तो उसका मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। अब देखिए दोनों का मान अलग लिए हैं, यहाँ पे दो लिए और यहाँ पे क्या लिए, तीन लिए हैं, लेकिन इसको जब आंसर को सॉल्व कीजिएगा तो फिर से वही मान निकलेगा। क्या निकलेगा, दो का पहाड़ा में दो दूनी चार, दो तिया छः, दो बटा तीन निकला। यहाँ तीन का पहाड़ा में काटिए, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, इसको भी क्या आंसर निकला, दो बटा तीन, है ना। तो जो क्वेश्चन में दिया होगा आप बाकी ऑप्शन को कट करके या सॉल्व करके देखिएगा, आपको वही आंसर प्राप्त हो जाएगा। तो आपका समझ में आ जाएगा कि उसका समतुल्य जो है कौन है। तो चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं। क्या एक बटा दो कटेगा एक दूसरा से, नहीं कटेगा। सॉल्व कीजिएगा तो जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा। अब यहाँ पे इसको इसको काट के देखिए ऑप्शन बी नंबर को, दो दूनी चार, दो तिया छः, देखिए ये मैच कर गया, दो बटा तीन, दो बटा तीन मैच कर रहा है ना, ठीक है। तो यानी इसका समतुल्य जो है कौन परिमेय संख्या था, ऑप्शन नंबर बी जो होगा चार बटा छः, ये बिल्कुल करेक्ट होगा। इसको काटिएगा तो ये तो चार और तीन एक दूसरे से कटेगा ही नहीं, और यहाँ तो माइनस दिया हुआ है, ऋणात्मक है, तो होगा ही नहीं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा यहाँ पे आपको करेक्ट हो जाएगा। इस तरह से आपको पकड़ के बनाना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख सकते हैं, वर्ग बोला है, और वर्ग जब भी बोले तो कुछ नहीं करना पड़ता है, उसका आपको दो बार संख्या को आपस में गुना कर दीजिएगा, ठीक है। 4.5 का स्क्वायर निकालने बोला है तो उसी संख्या को दो बार गुना कर दीजिए। इसका मैंने ट्रिक भी बताया हुआ है, ठीक है। देखिए ट्रिक क्या है, किसी भी संख्या का अगर निकालने बोले गुना और पीछे में पाँच रहे, ठीक है, तो देखिए पैंतालीस गुना पैंतालीस, लास्ट वाला संख्या में अगर पाँच रह जाए ना और दोनों संख्याएं सेम रहे तो दोनों को आपस में गुना कीजिएगा, पाँच पचे क्या होगा पच्चीस, और उसके बाद वाला संख्या को एक बढ़ा के सोचिएगा, अगर चार है तो चार को एक बढ़ा के सोचेंगे कितना, पाँच, कितना बढ़ा के सोचेंगे पाँच। अब चार पचे कितना हो जाएगा बीस। अब यही जो पॉइंट वाला संख्या है इसको आप के बार गुना कर रहे हैं, के बार गुना कर रहे हैं, दो बार, ठीक है। तो दो बार आपको दशमलव मिल रहा है, यहाँ भी दशमलव, यहाँ भी दशमलव, यानी के अंक बाद दशमलव बैठेगा, दो अंक बाद दशमलव बैठेगा। क्लियर हो गया, ठीक है। यानी बीस दशमलव दो पाँच जो होगा करेक्ट आंसर होगा इसका। कहाँ पे आंसर है भैया, बीस दशमलव दो पाँच, ऑप्शन नंबर यहाँ पे देख सकते हैं ए जो होगा करेक्ट होगा। देखिए ये ट्रिक हर जगह काम करेगा आपका। मान लीजिए यहाँ पैंतालीस पैंतालीस आपको बताएं, उस तरह से जैसे पचपन गुना आपको पचपन निकालना है, मैंने क्या बताया लास्ट का दोनों संख्या को आपस में गुना कीजिएगा, पाँच पचे क्या होगा पच्चीस। ये खाली पाँच पीछे अगर पाँच रहेगा तो ही ये रूल लागू होगा, याद रखिएगा, हर जगह नहीं, ठीक है। तो पाँच पाँच पच्चीस, और इस संख्या को हमने क्या कहा, एक बढ़ा के सोचिएगा, पाँच है तो हम कितना बढ़ा के सोचेंगे छः, तो छः पाँच कितना हो जाएगा तीस। देखिए शॉर्ट तरीके से बन गया ना, आप सॉल्व करके खुद देख सकते हैं कि आंसर सही आ रहा है कि गलत आ रहा है, ठीक है। एकदम धाकड़ ट्रिक है। जैसे पचहत्तर गुना पचहत्तर है, पाँच पचे पच्चीस, एक बढ़ा के सोचिए, आठ सौ से, ठीक है, सात अट्ठे छप्पन, छप्पन पच्चीस, ठीक है। आप लोग इसी ट्रिक से सॉल्व कीजिएगा और हमें बताइएगा पंचानवे गुना पंचानवे कितना आएगा, ठीक है। एकदम माइंड से कैलकुलेट करके धड़ाक से आंसर देना है, ठीक है, एकदम कॉपी पेन टच ही नहीं करना है, फटाफट आंसर देना है, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मजा आ रहा है ना मैथ पढ़ने में? किसको किसको मजा आ रहा है नीचे कमेंट कीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, कभी भी आप लोग जो रूट सॉल्व करते हैं ना, सबसे पहले याद रखिएगा रूट में अंदर में माइनस जो होता है ना आ जाए तो थोड़ा भैया आप सावधान हो जाइएगा। माइनस आ जाए तो थोड़ा सावधान होना है, क्योंकि ये क्लास इलेवन से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो हड़बड़ाना नहीं है, हड़बड़ी में गड़बड़ी नहीं करना है। मैं बता दे रहा हूँ क्या करना है। अगर नॉर्मल कोई बच्चा देखेगा तो दो सौ पच्चीस सबको को मालूम है किसका होता है, पंद्रह का। डायरेक्ट वो आंसर किस पर टिक लगा देंगे, पंद्रह पे, जो कि गलत हो जाएगा। याद रखिएगा रूट में अगर माइनस दिया हुआ है तो माइनस को सबसे पहले अलग कर लीजिए। इसको हम मान सकते हैं माइनस एक गुना दो सौ पच्चीस ऐसे लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। माइनस एक गुना क्या लिख सकते हैं, दो सौ पच्चीस, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये वाला ऑप्शन मैच कर रहा है, ऑप्शन नंबर ए तो ठीक है, हमको पूछा है कौन वाला नहीं होगा उसको पकड़ना है, ठीक है। अब दूसरा वाला देखिए, हम ऐसे भी लिख सकते हैं इसको अलग अलग रूट में, माइनस एक रूट गुना रूट दो सौ पच्चीस, अलग कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है। अब माइनस रूट, जब भी कोई चीज़ संख्या माइनस पे रहे रूट में तो वो कभी टूटता नहीं है, वो क्या हो जाता है, आयोटा हो जाता है। वो क्या होता है, इस तरह वाला आप लोग पढ़िएगा क्लास इलेवन में, ठीक है। जब भी याद रखिएगा माइनस रूट वन का वैल्यू जो होता है वो डायरेक्ट नहीं लिखा जाता है, वहाँ आयोटा का यूज़ होता है जो आप लोग पढ़ेंगे क्लास इलेवन में, ठीक है। तो माइनस रूट वन को आप भूल से भी माइनस वन लिखकर आंसर नहीं निकालिएगा, ऐसा कभी भी नहीं निकाला जाता है। माइनस रूट वन को माइनस रूट वन को जो है आयोटा माना जाता है, उसको वैसे ही छोड़ दीजिएगा, ठीक है। अगर कोई डायरेक्ट आंसर रूट को तोड़ के निकाल दे रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे पढ़े हुए हैं हम लोग कि एक का रूट क्या होता है, एक ही होता है, लेकिन भैया रुक जाइएगा, यहाँ माइनस लगा है और माइनस वन में रूट अगर रहे तो उसका वैल्यू को हम आयोटा मानते हैं, जो क्लास आप लोग पढ़िएगा इलेवन साइंस लेके पढ़िएगा तब मैथ में मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ हड़बड़ी में गड़बड़ी नहीं करना है। बाकी देखिए सारा ऑप्शन यहाँ पे सही है, ये वाला भी सही है, इसको भी हम लोगों ने देखा। देखिए डी वाला भी सही है, इसको रूट को क्या तोड़ा यहाँ पे, नहीं तोड़ा ना, ठीक है। लेकिन दो सौ पच्चीस को तोड़ सकते हैं, दो सौ पच्चीस किसका होता है, पंद्रह का होता है, तो ये सही है। लेकिन जैसे अगर आप माइनस में रूट है वन में तो उसको आप हटा दीजिएगा तो मैथ आपका गलत हो जाएगा, तो हमको नहीं पकड़ना है, तो ये वाला ऑप्शन जो है सही है, ये गलत है, ठीक है। हमको गलत पकड़ना था तो ऑप्शन सी गलत है यहाँ पे, ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभी तक हम लोग वर्गमूल का बात किया, अब आ गया आपका घनमूल, ये आ गया घनमूल सत्ताईस और किसका पूछा है चौंसठ, तो किसका गुणज जो होता है सत्ताईस, किसका क्यूब सत्ताईस होता है सबको को मालूम है, किसका क्यूब होता है सत्ताईस, तीन का होता है।
और चौंसठ किसका होता है, सबको मालूम है, चार का, ठीक है। आप लोगों को नहीं पता है तो आप लोग निकाले भी होंगे लघुत्तम निकाल के। इसका लघुत्तम लीजिएगा सत्ताईस का तो क्या आएगा, तीन गुना तीन गुना तीन, ठीक है। और इसका क्या आएगा, चार गुना चार गुना चार, ठीक है। और हम सभी जानते हैं कि क्या होता है कि जब घनमूल निकालते हैं तो किस कितना का जोड़ा देखा जाता है, तीन का जोड़ा। तीन का जोड़ा है तो एक बाहर निकलेगा, यहाँ भी तीन का जोड़ा है तो एक बाहर निकलेगा, यानी तीन बटा चार जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ आपका ऑप्शन नंबर तीन बटा चार कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं क्या पूछा गया है। बहत्तर को किस सबसे छोटी संख्या से गुना करें कि वह पूर्ण घन बन जाए, यानी कोई तो ऐसा छोटा संख्या होगा जिससे गुना करने पर जो है वो पूर्ण घन बन जाएगा, क्योंकि बहत्तर किसी का जो है घन नहीं होता है, ठीक है। तो इसको चलिए निकाल के देखते हैं कि बहत्तर के साथ ऐसा कौन सा संख्या को जोड़ दे भैया या गुना कर दें कि हमको जो है क्या मिल जाए, यहाँ पे आपका गुना कर दे कि हमको वो पूर्ण घन बन जाए, ठीक है। तो चलिए सॉल्व करके देखते हैं। सबसे पहले इसको निकालने का आसान ट्रिक है कि आप इसका लघुत्तम निकाल लीजिए। दो से जाएगा, देखिए लघुत्तम हमेशा किस संख्याओं पर होती है, अभाज्य संख्याओं से लगाना चाहिए, जो एक और खुद का पहाड़ा में आता है। जैसे दो से अभाज्य संख्या लगाइएगा, दो से नहीं लगेगा तब तीन से लगाइएगा, तीन से नहीं लगेगा तो किससे लगाइएगा, पाँच से, पाँच से नहीं लगेगा तो किससे लगाइएगा, सात से। अब बहुत सारे जो बच्चे क्या करते हैं, चार से भी लगा देते हैं, छः से भी लगा देते हैं। कभी भी नहीं, अभाज्य गुणनखंड का मतलब ही होता है कि आपको लघुत्तम अभाज्य संख्याओं से ही देना है, इस चीज को याद रखिएगा, ठीक है। तो पहले हम लोग दो से कोशिश करते हैं, दो से नहीं जाएगा तब ना हम तीन पे जाएंगे। तो चलिए दो से कोशिश करते हैं, दो से भागा लग जाएगा के बार में, छत्तीस बार में, फिर छत्तीस भी लग जाएगा अठारह बार में, फिर देखिए फिर जाएगा ये नौ बार में। अब दो से जाएगा नहीं जाएगा, तो दो के बाद जो है कौन अभाज्य संख्या, तीन है, तो तीन से लगाते हैं। अब देखिए यहाँ पे तीन बार दो प्राप्त हुआ, ठीक है, और दो बार क्या तीन प्राप्त हुआ। तो चलिए इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, अगर हमको बोला है कि बहत्तर के साथ कौन से छोटी से छोटी संख्या को गुना करें कि यह पूर्ण घन बन जाए, तो यहाँ पर आपको कितना बार प्राप्त हुआ, दो, दो जो है आपको प्राप्त हुआ तीन बार, ये तो ठीक है, लेकिन तीन जो है आपको मात्र दो बार प्राप्त हुआ, तो पूर्ण घन तो नहीं बन रहा है। यानी वो संख्या क्या है, वो एक हमको और यहाँ पे जोड़ा बन चुका तीन का, यहाँ पे बना है नहीं बना तीन तीन का पेयर, क्योंकि घन अगर निकालना तो तीन का पेयर बनना चाहिए, तीन का जोड़ा बनना चाहिए, तीन का जोड़ा तो नहीं बन रहा है यहाँ पे, तो और एक तीन देंगे तब ना। तो अगर आप यहाँ पे तीन गुना कीजिएगा तो यानी that means यहाँ पे भी आपको क्या गुना करना होगा, वो छोटी संख्या कौन है, तीन, इससे गुना कीजिएगा तब आपको क्या होगा, प्राप्त होगा, पूर्ण घन प्राप्त होगा ना। यानी बहत्तर को अगर तीन से गुना कीजिएगा तो आपका क्या आ जाएगा, तीन दूनी छः, सात तिया इक्कीस, यानी दो सौ सोलह। अब देखिए तीन का जोड़ा है तो दो उतर गया, यहाँ भी तीन का जोड़ा है तो यहाँ पे तीन उतर गया, तो तीन दूनी छः। तो ये आपको पता चल चुका है यहाँ पे कि ये जो है दो सौ सोलह किसका है, घन छः का, है ना। तो क्या बहत्तर रहने से आपका सॉल्व हो रहा था मैथ, नहीं हो रहा था ना। वो छोटी संख्या क्या थी जिसको हम बहत्तर के साथ गुना किए तो हमको पूर्ण घन प्राप्त हुआ, वो छोटी संख्या तीन थी, ठीक है, जिसको हम बहत्तर के साथ गुना किए तो हमको क्या प्राप्त हो गया, पूर्ण घन प्राप्त हो गया। क्लियर हुआ ये चीज, एकदम बेसिक से, भले टाइम लगेगा लेकिन एकदम धाकड़ तरीके से आप लोग सीख के जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका कौन सा करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर बी जो होगा करेक्ट हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एकदम ये क्वेश्चन ईजी है। किसी का संख्या में अगर क्या रहे, पावर में जीरो रहे, कोई भी संख्या का पावर में अगर जीरो रहे तो उसका वैल्यू क्या होगा, वन होगा। दो का पावर में जीरो है वैल्यू वन होगा, तीन का पावर में जीरो है वैल्यू वन होगा। याद रखिएगा, कितना भी बड़ा ही संख्या क्यों ना हो, जैसे नौ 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 लिख दिया, हजार को नौ लिख दे, उसके ऊपर पावर में जीरो दे दे, तो उसका वैल्यू क्या होगा, हमेशा याद रखिएगा, उसका संख्यात्मक मान जो होगा एक होगा, ठीक है। चलिए उससे रिलेटेड क्वेश्चन दिया गया। मैंने अभी ट्रिक क्या बताया, कितना भी बड़ा संख्या दे या छोटा से छोटा संख्या, अगर पावर में जीरो दिया है that means उसका वैल्यू क्या होगा, एक होगा। चार के ऊपर में भी जीरो है तो क्या होगा, एक होगा। और पाँच का पावर क्या दिया, एक, यानी उसका वैल्यू खाली पाँच का क्या होगा, पाँच ही होगा। पाँच को क्या बार गुना करना है, एक ही बार, तो पाँच का पाँच ही होगा, यानी एक एक के एक और एक को पाँच से करेंगे तो क्या हो जाएगा, पाँच। That means आपका पाँच जो होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, option number C is the correct answer. Clear हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक सौ अट्ठाईस इनमें से किसके बराबर है, तो एक सौ अट्ठाईस जो इनमें से किसके बराबर है, तो यानी जब किसके बराबर पूछ देना तो आपको उसका एलसीएम निकाल लेना है। क्या करना है, एलसीएम। तो यहाँ पे चौंसठ, फिर दो से जाएगा बत्तीस, फिर दो से जाएगा सोलह, फिर दो से जाएगा आठ, फिर दो से जाएगा चार, फिर दो से जाएगा यहाँ पे दो, खत्म। तो कितना सारा दो आया, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी दो का कितना बार दो, कितना सारा दो आया, सात को दो आया। दो का पावर कितना होगा, सात होगा। तो टू का पावर सात कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी जो होगा करेक्ट आंसर होगा। जब भी कितना बार पूछे, ठीक है, किसके बराबर पूछे, तो हमेशा एक बार लघुत्तम निकाल के चेक कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए और एक क्वेश्चन आ गया, यहाँ देखिए पावर को सेम रखा है और संख्याओं को जो है अलग रखा है, तो कुछ नहीं, हम लोग भी जो है संख्या को कॉमन ले लेते हैं। संख्या को यहाँ पे ले लिए और पावर को बाहर कॉमन निकाल दिए, तो पाँच दूनी क्या हो जाएगा, दस, दस का पावर दो, यानी हमको पता चल चुका पहला दस का पावर दो, ये ऑप्शन सही है, ये वाला ऑप्शन सही है, और दस का पावर दो रहेगा तो क्या होगा आंसर, सौ होगा, है ना। और कॉमन लिए तो ये ऑप्शन भी सही है, ये वाला ऑप्शन सही है, option C, option B A वाला भी सही है, और देखिए ऑप्शन बी भी जो है क्या है, सही है, वो क्या है दिया हुआ, सौ दिया हुआ है ना। तो यहाँ पे जितना भी ऑप्शन दिया है ये सभी करेक्ट है, ये भी, ये भी और ये भी, तो इनमें से सभी जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये तो बच्चा बच्चा भी आप लोग फाइव क्लास में भी बनाए हैं, ठीक है। क्या बोला है कि पी क्यू कोई एक ऐसी संख्या है जिसके साथ छह को गुना करने से आपको क्या मिल जाएगा, क्या मिल जाएगा, चार सौ अड़सठ मिल जाएगा। तो वो दो संख्याएं क्या हो सकती है, तो ऑप्शन से डायरेक्ट अगर चेक कीजिएगा, हम यहाँ पे ऑप्शन लेते हैं, ऑप्शन सात और तीन वाला लेके देखिए, छः से गुना करके सात और तीन, छः तिया अठारह, ठीक है, और सात तिया इक्कीस, छः सत्ते बयालीस, बयालीस और एक क्या हो जाएगा तियालीस। क्या मेरा यहाँ पे ये आंसर मैच कर रहा है? नहीं कर रहा है। That means पहला ऑप्शन तो काम नहीं करेगा। दूसरा ऑप्शन बोला अठहत्तर को, तो P का वैल्यू सात लिया और Q का वैल्यू क्या दिया हुआ आठ, और उसको गुना करना कितना से छः से, ठीक है। यहाँ अड़तालीस का यहाँ पे क्या हो जाएगा आठ हो जाएगा, और छः सत्ते बयालीस, बयालीस और चार कितना हो जाएगा छियालीस, है ना। तो देखिए आ गया सेम, यानी वो छः और सात और आठ अगर छः से गुना करते हैं तो आपका ये वाला आंसर प्राप्त हो रहा है, यानी ऑप्शन बी जो होगा बिल्कुल करेक्ट होगा। एकदम इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, इसको भी आप कर सकते हैं आसानी से, तोड़ देना बस, आपको भागा देने बोला, भागा का मतलब होता है बट्टा में लिखना, तो 20 गुना एक्स को कई बार लिखना, दो बार बोला है लिखने के लिए, एक्स गुना एक्स लिख दिए। अब यहाँ पे चलते हैं, और, और एक वाई भी है साथ में, देखिए यहाँ पे है ना, गुना वाई। अब नीचे भागा बोला तो बट्टा में लिखते हैं पाँच गुना एक्स गुना वाई, है ना। अब पाँच का पहाड़ा में बीस के बार में चार बार में कट गया, एक्स से एक्स कट जाएगा और वाई से वाई कट जाएगा, तो खाली क्या बचा भैया मेरा फोर एक्स बचा ऊपर में, और नीचे कुछ भी संख्या बचा नहीं बचा, तो फोर और एक्स जो होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो फोर एक्स आप खोजिए कहाँ दिया हुआ है, option number A is the correct answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, एकदम इजी क्वेश्चन ये भी, ठीक है, हड़बड़ी में खाली गड़बड़ी मत कीजिएगा। अब ये देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर दिया हुआ है ना, दो संख्या है, तो क्या होता है फॉर्मूला हम लोग पढ़े हुए हैं, A square plus B square plus two A B होता है ना, और लास्ट में दिया है माइनस फोर वाई, क्या दिया है माइनस फोर वाई, ठीक है। यहाँ पे फिर से हम लोग सॉल्व करेंगे, हम लोगों ने गलती से यहाँ पे ए बी ले लिया था ना, यहाँ पे हमको ए बी नहीं लेना है, एक्स और वाई लेना है। तो ए का स्क्वायर प्लस क्या होगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर फॉर्मूला क्या होता है, A square plus B square plus two A B, A का वैल्यू एक्स है और बी का वैल्यू वाई है, है ना, हो गया। और लास्ट में दिया है माइनस फोर एक्स वाई, इसके साथ तो कुछ होगा नहीं। यहाँ पे देखिए ये दोनों सेम है, एक्स वाई एक्स वाई है ना, दोनों जो है सेम चर का है, तो एक दूसरे से प्लस माइनस हो सकता है। तो प्लस माइनस क्या होगा, माइनस होगा, तो दो में से चार जाएगा, क्या बचेगा, माइनस दो बचेगा, है ना, बड़ा कौन है ये, माइनस चार। अब यहाँ भी x और क्या हो जाएगा, y हो जाएगा। अब खोजिए x square plus y square minus two x y कहाँ है, तो कहाँ है भैया, x square plus y square minus two x y, option number B यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए आप गुणनखंड निकालने बोला है, ये थोड़ा लंबा बनेगा लेकिन इजी वे में बन जाएगा, ठीक है। आप एक रूल पढ़े हैं, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, ठीक है, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, क्या लिखते हैं हम लोग, एक बार ए प्लस बी लिखते हैं और एक बार ए माइनस बी लिखते हैं, लिखते हैं कि नहीं। तो उसी रूल से हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। क्या हम लोग x का पावर चार और माइनस इक्यासी को इस तरह लिख सकते हैं, x का स्क्वायर x का स्क्वायर का स्क्वायर माइनस इसको नौ का स्क्वायर कर सकते हैं, कर सकते हैं ना, यानी हम इसको लिख सकते हैं एक बार a plus B और a minus B के रूप में। तो लिखते हैं a plus B और एक बार लिखते हैं a minus B. Clear है। अब देखिए फिर से यही रूल लागू हो सकता है, इसमें तो लागू नहीं होगा, इसका कोई रूल नहीं होता है, लेकिन ये रूल लागू हो सकता है यहाँ पे। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, x का स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर लिख सकते हैं, यानी दोबारा ये मैथ फिर से बनेगा। एक बार प्लस में इसी चीज़ को लिखेंगे, ठीक है, एक बार प्लस में लिखेंगे और एक बार माइनस पे, तो x plus क्या हो जाएगा तीन और यहाँ हो जाएगा x minus तीन। क्लियर हुआ ये चीज़, ठीक है। तो ये थोड़ा बड़ा प्रोसेस में बना लेकिन आसानी से बन जाएगा। इसी तरह एक क्वेश्चन आप लोगों का एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा, आप लोग करके जाइएगा। और यही क्वेश्चन हमको तो लग रहा है ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, तो यही क्वेश्चन कहीं ना आप लोग का एग्जाम में पूछ दे। तो ऑप्शन नंबर बी देख सकते हैं, ये जो था बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए और एक ईजी क्वेश्चन दिया गया, इसको भी आसानी से आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। कैसे सॉल्व कर सकते हैं, देखिए क्या दिया हुआ है, x plus three बराबर टेन दिया है, तो आपको x का मान अकेले करना है, टेन अपना जगह रहेगा, ये प्लस पे उधर जाएगा तो क्या होगा माइनस, कितना बचेगा सात, तो x का मान कितना बचेगा सात जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो x का मान सात आपको कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे चलते क्या पूछा गया, देखिए एक संख्या को तीन से गुना कर पांच घटाने पर अट्ठाईस प्राप्त होता है। तो एक कोई एक संख्या x है जिसके साथ तीन गुना करने पर, ठीक है, तीन को गुना करने पर और कितना घटाने पर, पांच को घटाने पर प्राप्त बोला, प्राप्त को हमेशा इक्वल में लिखते हैं, कितना प्राप्त होता है अट्ठाईस प्राप्त होता है, ठीक है। तो इसको सॉल्व कर लेंगे, इक्वेशन निकल जाएगा थ्री एक्स माइनस पाँच बराबर अट्ठाईस, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपको कहाँ दिख रहा है, थ्री एक्स माइनस पाँच बराबर अट्ठाईस, ऑप्शन नंबर वन और टू पे तो नहीं है, ऑप्शन नंबर थ्री देख सकते हैं सी पे, ये बिल्कुल करेक्ट होगा। इस तरह से इक्वेशन बना के आपको सॉल्व करना है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, तीन सौ किलोग्राम आलू में दस प्रतिशत आलू जो है आपका सड़ गया, ठीक है। तो 300 किलोग्राम आलू है उसमें सड़ गया है और उसको बोला हटा देना, हटाना है यानी माइनस करना है। तो इसी 300 का कितना प्रतिशत सड़ गया, 10 प्रतिशत, तो हटाइए उसको, परसेंट परसेंट हटाने से नीचे 100 आता है, काटिएगा तो 300 माइनस क्या होगा 30, तो आपका कितना अच्छा आलू है 270 केजी बचेगा आलू। जब सड़ा हुआ को हटा दीजिएगा तो कितना बचेगा 270 किलो। ये डायरेक्ट ट्रिक है, आपके पास समय काफ़ी कम रहेगा, इतना ज़्यादा लेंदी करके नहीं बनाना है, एकदम शॉर्ट में बनाइएगा, इस तरह से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन देख सकते हैं 270 आपका कहाँ दिया है, ऑप्शन नंबर बी जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्वेश्चन कर दे रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे मैं कर देता हूँ 500 किलोग्राम और 10 के जगह हम कर देते हैं 20%। आप नीचे सॉल्व कीजिए और कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर क्या आएगा। क्वेश्चन सेम रहेगा, जो 300 दिया था उसको मैंने 500 कर दिया और जो 10% दिया था उसको 20% कर दिया। आप लोग नीचे कमेंट करके बताइए कि इसका आंसर कितना आएगा। देखते हैं कितने सारे बच्चे करेक्ट आंसर देते हैं। ठीक है, कोशिश कीजिए, आप लोग को ही एग्जाम में बनाना है। ठीक है, जरूरी नहीं कि ये जो क्वेश्चन दिया गया यही आपका एग्जाम में रिटो रहेगा, लेकिन ऐसा ही टाइप का क्वेश्चन रहेगा। मॉडल पेपर का मतलब क्या होता है, इसी पैटर्न पर ही क्वेश्चन पूछा जाएगा और ऐसे तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसलिए जरूरी है कि आप लोग उस तरीके से सॉल्व करना शुरू करें। एक दर्जन केले का मूल्य क्या है, 60 रुपये। एक दर्जन केले का मूल्य क्या है, 60 रुपये है। तो 360 रुपये में कितने केले मिलेंगे? तो जिसको निकालने के लिए दे, ठीक है, उसको तो हम ऐसे लिख देंगे। ठीक है, तो रुपए बोला है ना, 370 रुपए में कितने केले मिलेंगे, तो जो लास्ट में देता है ना उसको फर्स्ट करते हैं हम लोग हमेशा। कीमत को जब कीमत लास्ट पे दिया हुआ है तो हम कीमत को क्या कर देंगे पहले। तो पहले बोला है, पहले किसका बोला है, 60 रुपए में, है ना, एक दर्जन। तो लिखते हैं, चलो यहाँ लिखते हैं रुपए 60 में एक दर्जन, रुपए 60 में आपका एक दर्जन। ठीक है, तो एक रुपए में कितना होगा, एक रुपए में होगा आपका 1/60 दर्जन, है ना। तो हमको निकालना है कितने रुपए के लिए, कितना रुपए के लिए निकालना है, 360 रुपए के लिए। तो 1/60 गुना 360, 360 काटो इसको, शून्य से शून्य कट जाएगा और छत्तीस के बार में छः का पहाड़ा में छः बार में, छः को एक से गुना करोगे तो क्या आएगा, छः, क्या है, छः दर्जन, क्या आ जाएगा, छः दर्जन केला। ठीक है, तो आपका छः दर्जन निकल चुका है आंसर। तो यहाँ पे छः दर्जन कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए जो होगा करेक्ट हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये क्वेश्चन आप लोग का बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ऐसा टाइप का क्वेश्चन दिया जाएगा। ठीक है, आप लोगों ने समानुपात में पढ़ा था ना, देखो यहाँ पे क्या दिया है, कोई गाड़ी 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलकर गंतव्य स्थान पर जो है पहुंचने में दो घंटा समय लेता है। कितना का स्पीड से चल रहा है, 60 का स्पीड से चल रहा है किलोमीटर प्रति घंटा के स्पीड से, और वो जो है अपना स्थान पर पहुंच रहा है, उसको पहुंचने के लिए कितना टाइम लग रहा है, जहां उसको पहुंचना है दो घंटे का टाइम लेता है। कितना समय लेता है, दो घंटे का समय लेता है। वहीं और एक गाड़ी है जो आपका 80 का स्पीड से चल रहा है, तो बताओ कि वो कितना टाइम लेगा। अगर साठ घंटे साठ किलोमीटर जो है स्पीड से, 60 किलोमीटर प्रति घंटा का स्पीड से गाड़ी चल रहा है, तो वो स्थान पर पहुंचने में कितना टाइम ले रहा है, दो घंटे का टाइम ले रहा है। उसी तरह से 8 किलोमीटर प्रति घंटा का स्पीड से अगर गाड़ी का स्पीड को बढ़ा दिया जाए तो कितना टाइम लेगा। ऑफकोर्स है, यहाँ पर क्लियर तो हो जाना चाहिए कि 60 किलोमीटर प्रति घंटा में क्या लगेगा, कम समय लगेगा। गाड़ी का स्पीड बढ़ाएंगे तो टाइम क्या लगेगा, कम लगेगा ना। गाड़ी का स्पीड स्लो है तो क्या लग रहा है, टाइम ज्यादा लग रहा है। और यहाँ गाड़ी का स्पीड बढ़ा दीजिएगा तो टाइम क्या लगेगा, ज्यादा लगेगा कम लगेगा, कम लगेगा ना। ठीक है, यानी व्युत्क्रमानुपाती आपका संबंध है। अधिक चाल है अधिक चाल है तो दूरी तय करने में कम समय लगेगा ना, अतः यह आपका प्रतिलोम समानुपात है। तो इस तरीके का मैथ को आप लोग कैसे सॉल्व करते हैं, सबसे पहले आप लोग सॉल्व किए होंगे इस टाइप के मैथ को। ऊपर में हम लोग क्या लिखते हैं, समय, और नीचे लिख देंगे हम लोग क्या, चाल। समय किस में दिया हुआ है, आवर में, घंटा में दिया हुआ है, और चाल दिया हुआ है किलोमीटर पर आवर में, है ना। अब चलिए मान को बैठाते हैं। पहले जो समय था वो कितना समय ले रहा था, दो घंटा, ठीक है। दो घंटा में कित, कितना किलोमीटर प्रति घंटा, साठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जो है आपका कितना समय ले रहा है, दो घंटे का समय। तो बता बोला है क्वेश्चन कि 80 किलोमीटर प्रति घंटा का स्पीड से जो है वो कितना समय लेगा, तो एक्स मान लेते हैं। अब इसको क्या करेंगे, जब आपका प्रतिलोम समानुपात दिया है तो डायरेक्ट गुना करते हैं हम लोग। यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो गुना साठ होगा, और इधर हो जाएगा एक्स गुना क्या होगा, अस्सी। तो कर लीजिए, एक्स को अकेले करना है ना आपको, दो और साठ तो अपनी जगह रहेगा, अस्सी नीचे लेके आएंगे, गुना में इधर आएगा तो भागा में, दो का पहाड़ा में अस्सी के बार में चालीस बार में, है ना। आपका ये कट जाएगा ना, किसका पहाड़ा में कटेगा, बीस का पहाड़ा में, बीस दूनी चालीस, बीस तिया साठ, यानी क्या निकला एक्स का मान तीन बटा दो। एक्स का मान कितना निकला, एक्स बराबर आपका तीन बटा दो, है ना। अब इसको तीन बटा दो तो हमको नहीं लिखना है, अब तीन बटा दो का हमको समय में बदलना है, तो हम मिनट में बदलने के लिए आप लोग क्या सिखाए थे कि मिनट में बदलना है तो कुछ मत करना, इस तरह के क्वेश्चन को साठ से गुना कर देना। अब काट दो, एक घंटा में कितना मिनट होता है, साठ मिनट होता है ना। तो जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन आए और बट्टा में निकल जाए तो आप कुछ मत करना, उसको अगर टाइम में निकालना है तो साठ से गुना कर देना, के बार में कट जाएगा आपका तीस बार में, और तीन तिया क्या होगा नौ, नब्बे हो रहा है ना, तो नब्बे मिनट यानी साठ मिनट में एक घंटा, तो that means एक घंटा लग रहा है, और अलग से और एक्स्ट्रा कितना लग रहा है, तीस मिनट। तो आंसर क्या निकला, एक घंटा तीस मिनट। नब्बे मिनट का मतलब क्या हो गया, एक घंटा, क्योंकि नब्बे में साठ तो हो गया, साठ का मतलब तो एक घंटा हो गया ना, एक्स्ट्रा क्या बचा तीस, तो आपका एक घंटा तीस मिनट आपका समय लग रहा है। तो ऑप्शन क्या होगा, ए जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा, एक घंटा तीस मिनट। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number twenty three, question number twenty three देख सकते हैं, चतुर्भुज के अंत कोणों का योग होता है। तो चतुर्भुज के अंत कोणों का योग तो बच्चा बच्चा जानते हैं कितना होता है, तीन सौ साठ डिग्री। ऑप्शन ए करेक्ट है। आप क्वेश्चन नंबर चौबीस देख सकते हैं क्या पूछा है, एक समबाहुभुज में प्रत्येक अंतस्थ कोण बहिष्कोण की चार गुनी है, बहुभुज की भुजाओं की संख्या है। तो देखो बहिष्कोण जो हम लोग क्या मान लेंगे, हम लोग शॉर्ट में लिखते हैं, बहिष्कोण बराबर क्या मानेंगे, एक्स मानते हैं, अंतस्थ कोण उसको अ मान के सॉल्व करते हैं, क्या है उसका कितना बोला है, बहिष्कोण का चार गुनी, कितना गुनी बोला है, चार गुनी, तो ये that means ये मानते हैं फोर एक्स है।
अब आप जानते हैं कि बहिष्कोण प्लस अंतस्थ कोण दोनों का योग जो होता है वो कितना होता है, 180। तो बहिष्कोण x माने हैं और क्वेश्चन में बोला था कि अंतस्थ कोण जो है बहिष्कोण का चार गुना है, 180 हो गया। अब इसको सॉल्व कीजिए, फाइव एक्स बराबर एक सौ अस्सी, तो x बराबर एक सौ अस्सी बटा पाँच कितना आ जाएगा, बहिष्कोण आपका आ जाएगा छत्तीस। x का मतलब क्या है, जो x है, x का मतलब क्या है आपका बहिष्कोण है ना, तो बहिष्कोण कितना डिग्री आ गया, छत्तीस डिग्री। और भुजाओं की संख्या निकालना है हमको, क्या निकालना है, भुजाओं की संख्या। तो भुजाओं की संख्या बराबर क्या होता है, 360 डिग्री बटा बहिष्कोण, 360 डिग्री बटा बहिष्कोण, तो 360 डिग्री और बहिष्कोण कितना निकला था, 36, तो 36 से 360 को भागा देंगे तो कितना निकल जाएगा, 10। कितना निकलेगा, 10। तो भुजाओं की संख्या कितनी होगी, 10 जो होगा करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है ये चीज़। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस तरह के क्वेश्चन में पहले नामकरण कर लीजिएगा आप लोग, ए बी सी और ये हो गया डी, ठीक है। ए बी सी डी लिख चुके हैं हम लोग। देखिए समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण क्या होता है, आपस में बराबर होता है, आप लोग जानते ही हैं, है ना। तो अगर ये ये है यहाँ पे कितना पचासी डिग्री, तो ये वाला इसका सम्मुख कोण भी क्या होगा, पचासी होगा। ये वाला सम्मुख कोण क्या होगा, पचासी होगा। एंगल सी बराबर क्या है, एंगल ए हो रहा है ना। सम्मुख भुजाओं के कोण क्या होते हैं, समांतर चतुर्भुज में आपस में बराबर होते हैं। तो ये पचासी, तो इधर का अंदर वाला भी ए का एंगल होगा वो कितना होगा, पचासी होगा। और आप सभी पढ़े हैं बहुभुज के आंतरिक और बाह्य कोणों का योग जो होता है, बहुभुज के ये जो अंदर वाला कोण है इसको क्या कहते हैं, आंतरिक, और ये है आपका बाह्य कोण। तो बहुभुज के आंतरिक और बाह्य कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी होता है। तो बाह्य कोण आपका x है और आंतरिक कोण है आपका पचासी, और दोनों का योग होता है कितना, एक सौ अस्सी। तो आपका निकालना क्या है, बाह्य कोण ना, तो एक सौ अस्सी में से इधर पचासी को ले जाकर माइनस करिएगा तो आपका कितना निकल जाएगा, पंचानवे। कितना निकलेगा, पंचानवे। तो 95 जो होगा आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। तो ऑप्शन बी जो होगा इसका आंसर क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक है। दोस्तों अभी तक हम लोगों ने 25 क्वेश्चन कर लिया और 25 क्वेश्चन के लिए आप लोगों को धैर्य रखना है, एकदम डिटेल के साथ बताएंगे, क्वेश्चन कहीं से भी घुमा के पूछा जाए फंसिएगा नहीं, ठीक है। अभी तक आप लोगों ने जो है कॉन्सेप्ट्स के साथ समझा है, नेक्स्ट और 25 क्वेश्चन में फटाफट से करते हैं। ऑयलर सूत्र दिया है एफ प्लस भी बराबर ई प्लस टू, ये ऑयलर का सूत्र होता है, याद रखिएगा, इससे क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। इसमें बोला है कि कौन सा स्टेटमेंट गलत है, कौन सा चीज जो है गलत लिखा हुआ है। तो एफ का मतलब आप जानते हैं कि क्या होता है, फलक की संख्या होता है, बिल्कुल सही दिया हुआ है। देखो यहाँ भी का मतलब जो होता है ना ये गलत दिया है, भी का मतलब बिंदुओं की संख्या नहीं होता है, क्या होता है, शीर्षों की संख्या, क्या होता है, शीर्षों की संख्या होता है, ठीक है। ई का मतलब किनारों की संख्या होता है, ये तो सही है, ठीक है, ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन ये वाला आंसर गलत है। ऑप्शन बी जो है यहाँ पे भी बराबर बिंदुओं की संख्या जो है ये गलत दिया हुआ है, आपका ऑप्शन बी जो होगा करेक्ट होगा, क्योंकि इसका मतलब होता है शीर्षों की संख्या ना कि बिंदुओं की संख्या। तो ऑप्शन बी जो होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं क्या दिया हुआ है।
इनमें से कौन सा त्रि जो है विमीय नहीं है? त्रिविमीय का मतलब जानते हैं, देखिए अगर नॉर्मल अगर आयत बनाते हैं ये द्विविमीय है, नॉर्मल अगर वर्ग बनाते हैं ये द्विविमीय है, लेकिन अगर इसी को हम क्या कर दें, इस तरह से फिगर बना दे, ठीक है, तो ये बन जाएगा आपका एक क्या बनेगा, घनाभ। और इसी को अगर इस तरह से घन यहाँ पे अगर क्या करे, वर्ग को इस तरह से बना दे तो ये बन जाएगा घन। तो ये होता है त्रिविमीय, थ्री डी मॉडल, ठीक है। देखिए थ्री डी मॉडल में तो घन भी आएगा, अगर प्रिज्म देखिएगा तो प्रिज्म भी जो होता है वो भी क्या होता है, थ्री डी मॉडल शेप पे होता है, तो प्रिज्म भी सही है। शंकु को देखिएगा तो शंकु भी हम लोग जो बनाते हैं वो थ्री डी मॉडल में बनाते हैं, तो ये भी सही है। लेकिन अगर आयात सिंपल में ऐसे बना दे खाली ड्राइंग तो वो द्विमितीय में आता है ना, तो आयात नहीं है, आयात त्रिविमीय नहीं है, ये द्विविमीय आएगा, यानी टू डी मॉडल में आएगा, थ्री डी में नहीं आएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए आ गया ना ऑयलर सूत्र, तो जो बच्चे ऑयलर सूत्र देख लिए वो फटाक से लगा दीजिएगा, है ना, ठीक। तो 28 का बिल्कुल करेक्ट आंसर कौन सा, ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर है, F plus we बराबर ई प्लस टू जो है करेक्ट आंसर है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 29 देख सकते हो दोस्तों, क्या पूछा है, किसी त्रिभुज पी क्यू आर में निम्न में से कौन सा संबंध सही है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन बी करेक्ट होगा। किसी त्रिभुज जो है बोला है पी क्यू आर में कौन सा स्टेटमेंट सही है। हम सभी पढ़े हैं त्रिभुज की दो भुजाएं जो होती है वो तीसरी दो भुजाओं का जो योग होगा वो तीसरी भुजा से क्या होता है, ज़्यादा होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी जो है करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं थर्टी पे। आर त्रिज्या वाले वृत्त का क्षेत्रफल होगा, तो आर त्रिज्या वाले वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। तो कहाँ दिख रहा है आप लोगों को pi r square, option number C जो है करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। वृत्त का परिमाप आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन दिया हुआ है, एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके दो विकर्ण, ठीक है, आपका एक समचतुर्भुज दिया है और इसका दो विकर्ण दिया है, ऐसे ऐसे, ठीक है, दो विकर्ण की लंबाई दिया हुआ है। पहला वाला विकर्ण को आप डी वन मान लीजिएगा, डी वन कितना दिया है आपका, विकर्ण को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, डायगोनल बोलते हैं। पहला का दिया है डायगोनल चौबीस और दूसरा और एक डायगोनल दिया है, विकर्ण दिया है आपका दस, ठीक है, यानी इसको हम मान लेते हैं डी टू, डी टू आपका दिया है दस। तो इसको सॉल्व करने के लिए आप लोगों को फॉर्मूला मालूम है, जब दो विकर्ण दिया रहे तो फॉर्मूला क्या होता है, समचतुर्भुज का formula one by two D one into D two. तो one by two D one कितना है चौबीस और डी टू कितना है आपका दस, है ना, काट दीजिए, के बार में जाएगा, बारह बार में कट जाएगा, कितना बार में बारह, बारह का दस से गुना करिएगा तो क्या होगा एक सौ बीस, तो एक सौ बीस सेंटीमीटर स्क्वायर जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। यहाँ देख सकते हैं एक सौ बीस सेंटीमीटर स्क्वायर कहाँ दिया हुआ, ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं थर्टी टू।
यदि किसी समलंब चतुर्भुज की समांतर भुजाएं क्रमशः 8 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर तथा ऊंचाई 5 सेंटीमीटर है तो समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा। ठीक है, तो इसको भी आसानी से निकाल सकते हैं। समलंब चतुर्भुज तो आप लोग बनाए होंगे इस तरह से फिगर, है ना, और उसका दो समांतर भुजाएं दिया हुआ ऑलरेडी, एगो दिया है 8 और एगो दिया है 10, और ऊंचाई भी दिया हुआ है, ऊंचाई कितना 5, है ना। तो इसको फॉर्मूला आप सभी को मालूम है। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटा दो गुना, ठीक है, समांतर भुजाओं का योग। तो समांतर भुजा में कौन कौन है, 8 और 10, तो यहाँ लिख देंगे 8 प्लस 10, और क्या होता है फॉर्मूला में, ऊंचाई गुना ऊंचाई। समान समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटा दो समांतर भुजाओं का योग गुने ऊंचाई। तो ऊंचाई कितना है आपका 5, ऊंचाई कितना है 5 है। तो सॉल्व करिए इसको, एक बटा दो का जगह एक बटा दो, आठ दस कितना हो जाएगा अठारह गुना पाँच, दो का पहाड़ा में अठारह के बार में नौ बार में, और नौ पचे क्या होगा पैंतालीस। ठीक है, तो पैंतालीस सेंटीमीटर स्क्वायर जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। कहाँ दिया आपका ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट आंसर है। क्लियर हो गया चीज़। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन देख सकते हैं क्या पूछा है, 35, एक घन जिसकी भुजा 5 सेंटीमीटर है उसका आयतन। तो देखिए घन बोला है, ठीक है, तो घन का आयतन क्या होता है, भुजा क्यू होता है, यानी ए क्यू, तो भुजा गुना भुजा गुना भुजा, ठीक है, तो तीन बार उसी भुजा गुना कर दीजिए, भुजा गुना भुजा गुना भुजा, ठीक है, तो क्या होगा पाँच पचे पच्चीस, पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस। अब यहाँ पे फंसाएगा एग्जाम में। अब देखिए यहाँ सेंटीमीटर लिखा है, तो सेंटीमीटर के बार गुना हो रहा है, सेंटीमीटर सेंटीमीटर सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर क्या होगा, स्क्वायर नहीं होगा, इसमें क्या होगा क्यूब। जब भी आयतन बोलेगा तो क्यूब में होगा, ठीक है, हड़बड़ी में आपको गड़बड़ी नहीं करना। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा, 125 सेंटीमीटर क्यूब जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए, बहुत बार हम लोगों से हड़बड़ हड़बड़ में सही आंसर आता है, फिर भी बाय मिस्टेक गलत हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा, या घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है। तो घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल जो होता है वो क्या होता है, सिक्स एल स्क्वायर होता है। क्या होता है, सिक्स एल स्क्वायर होता है, याद रखिएगा, ठीक है। कुल पूछा है इसलिए सिक्स एल स्क्वायर। खाली अगर घन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछता तो होता आपका फोर एल स्क्वायर, ठीक है। यहाँ कुल पूछा है इसलिए सिक्स एल स्क्वायर, अगर पार्श्व पूछता तो फोर एल स्क्वायर, दोनों को ही याद रखना है। आप लोग नीचे घनाभ का कुल और घनाभ का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल नीचे कमेंट कीजिएगा। हाँ, तो मैंने घन के बारे में बताया ना, आप लोग घनाभ के बारे में बताइएगा। चलिए आ गया, जब बात की है तो वो तो आना ही था क्वेश्चन, ठीक है, घनाभ से रिलेटेड। अब आ गया देखिए क्वेश्चन, एक बॉक्स है तो बॉक्स कैसा होता है, घनाभाकार होता है। एक बॉक्स कैसा आकार का होता है, इस तरह से घनाभाकार होता है ना। अब दिया हुआ एक बॉक्स का जो है आपका लंबाई दिया है दस, ठीक है, चौड़ाई दिया है पाँच और ऊंचाई दिया है तीन, तो बॉक्स का आयतन निकालने बोला है। तो घनाभ का आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई। तो L into B into H, L का वैल्यू दस, बी का वैल्यू क्या था, चौड़ाई का वैल्यू पाँच और ऊंचाई दिया है तीन, टोटल पाँच दिया पंद्रह, पंद्रह को दस से गुना करेंगे तो डेढ़ सौ, और के बाद सेंटीमीटर गुना हो रहा है तीन बार, तो क्या होगा सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। तो यहाँ पे डेढ़ सौ सेंटीमीटर क्यूब, ऑप्शन बी जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सॉरी देखिए अभी गड़बड़ी हुआ था ना, ये नहीं होगा क्योंकि यहाँ सेंटीमीटर स्क्वायर लिखा हुआ है, क्या हो जाएगा डेढ़ सौ सेंटीमीटर क्यूब, देखिए यहाँ पे दिया हुआ, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा करेक्ट होगा। ओ एम आर सीट दिया जाएगा तो हड़बड़ी नहीं कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे टिक लगा लीजिएगा, उसके बाद देखिएगा कि सही किए कि गलत किए, उसके बाद गोला को कीजिएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, थर्टी सिक्स का क्वेश्चन है भैया। यहाँ दिया है यदि बेलन की त्रिज्या और ऊंचाई क्रमशः सात सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर है तो बेलन का आयतन ज्ञात कीजिए। अब देखिए बेलन का आयतन तो आप सभी को मालूम है, फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, है ना। तो दे दिया है पाई का वैल्यू तो आप सभी को मालूम होता है क्या है, बाईस बटा सात। त्रिज्या दे दिया है, त्रिज्या कितना दिया है सात, तो सात को के बार लिखना है, देखिए आर का स्क्वायर है यानी सात गुना सात होगा, और ऊंचाई दिया है, ऊंचाई कितना दिया है पाँच, तो गुना पाँच, सात से सात कट जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे बाईस को सात से और किससे गुना करना है, पाँच से, तो गुना करके देखिएगा आपका आएगा सात सौ सत्तर, कितना आएगा सात सौ सत्तर, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन बी जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सात सौ सत्तर जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब बोला है वर्ग अंतराल निकालने के लिए, तो वर्ग अंतराल जानते हैं, वर्ग अंतराल निकालने नहीं बोला, वर्ग अंतराल का निम्न सीमा पूछा है। तो याद रखिएगा जो पहला वाला नंबर होता है ना उसको निम्न वर्ग सीमा बोलते हैं और दूसरा वाला को उच्च वर्ग सीमा। पहला वाला को निम्न वर्ग सीमा, दूसरा वाला को उच्च वर्ग सीमा। तो हमने निम्न पूछा है तो निम्न क्या है आपका पंद्रह, तो पंद्रह जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number B is the correct answer, ठीक है। उच्च बोलता तो बीस होता, क्लियर हो गया चीज। इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देख सकते हैं क्या बोला है, आंकड़े सात छः आठ बारह दो चार छः दो का परिसर। परिसर को इंग्लिश में कहते हैं रेंज, क्या कहते हैं रेंज कहते हैं, और रेंज का पहला अक्षर क्या है आर, ठीक है, याद रखिएगा, रेंज रोवर नहीं, यहाँ पे परिसर होता है, आर का मतलब क्या है परिसर, ठीक है। तो रेंज जो है निकालने का फॉर्मूला होता है, बड़ा को कौन सा नंबर बोलते हैं लार्ज नंबर, तो लार्ज नंबर से, बड़ा नंबर से आपको क्या करना है, जो छोटा सा नंबर है उसको माइनस कर देना है। तो छोटा नंबर को क्या कहते हैं, स्मॉल नंबर। तो लार्ज वैल्यू से स्मॉल वैल्यू को माइनस कर दीजिएगा, आपका रेंज निकल जाएगा। तो यहाँ सबसे बड़ा कौन दिख रहा है, बारह, और हमको सबसे छोटा क्या दिख रहा है, दो। तो सबसे बड़ा में से सबसे छोटा को माइनस कर देंगे तो निकल जाएगा मेरा परिसर, ठीक है। तो परिसर क्या निकला आपका, दस। दस कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन जो है थर्टी नाइन नंबर, यहाँ थोड़ा गड़बड़ किया है। ये जो मिलान परिसर निकालने का जो तरीका होता है, मिलान निकालने का मिलान चिन्ह, चार ऐसे करने के बाद इस कोना से इस कोना करते हैं तो वो होता है उसका मान पाँच, ठीक है। और उसके बाद फिर एक दो तीन जैसा लिखना है लिखिए, लेकिन पाँच रहेगा तो ऐसे करना। तो क्वेश्चन यहाँ पे गलत दिया हुआ है, टेंशन नहीं लेना है, इसको हम लोग सही करके बनाते हैं। ये एक्चुअली देना चाहते थे एक दो तीन चार, ठीक है। यहाँ पे देखिए दो दागे दिया और एक तीसरा दागे ऐसे काट दिया है, तो यहाँ नहीं काटना चाहिए था, यहाँ पे काटना चाहिए था, ठीक है। तो एक दो तीन चार इसका मतलब हो गया पाँच, और यहाँ हो गया छः और एक सात। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। कभी कभी प्रिंटिंग में मिस्टेक हो जाता है। तो क्वेश्चन गलत लगे सही लगे छोड़ के नहीं आना, आप जिस ऑप्शन को टिक कीजिएगा वही ऑप्शन जो है आपका सही माना जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी जो दिया गया है, क्या पूछा है यहाँ पे, फोर्टी नंबर बोला है कि वर्ग अंतराल बीस और तीस का वर्ग चिन्ह है। तो बीस और तीस का वर्ग चिन्ह बोला है, तो वर्ग चिन्ह कैसे निकालेंगे हम लोग, अभी जस्ट आप लोगों को बता रहे हैं क्या कि जो सबसे छोटा जो भी वैल्यू दिया है बीस और इस तीस दोनों का आपस में जोड़ दीजिए। कितनी संख्याओं का आपस में जोड़ रहे हैं, दो से, उसका औसत निकाल दीजिए, दो से भागा देके, तो हो जाएगा पचास बट्टे दो। तो पचास से दो को काटिए के बार में, पच्चीस बार में, तो आंसर क्या निकल जाएगा, ऑप्शन नंबर ए जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। वर्ग चिन्ह इसी तरह से निकाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी वन नंबर देख सकते हैं क्या बोला है, पंद्रह का स्क्वायर दिया है और दस का स्क्वायर। पंद्रह का स्क्वायर क्या होता है दो सौ पच्चीस, और दस का स्क्वायर क्या होता है सौ। तो जोड़ेंगे तो कितना निकल जाएगा तीन सौ पच्चीस। तीन सौ पच्चीस कहाँ दिया, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। देखिए एक हज़ार का क्यूब, तो एक हज़ार का क्यूब जो है इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, दस गुना दस गुना दस, क्या निकल जाएगा दस जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा। फोर्टी थ्री नंबर देख सकते हैं क्या पूछा है, मूल बिंदु के निर्देशांक है, तो मूल बिंदु के निर्देशांक, तो मूल बिंदु के निर्देशांक जो होता है ना वो ब्रैकेट में जीरो कॉमा जीरो होता है, याद रखिएगा। मूल बिंदु के निर्देशांक ब्रैकेट में जीरो कॉमा जीरो होता है। क्यों होता है, देखिए अक्ष प्रतिच्छेद करते हैं जब x और y, ये वाला होता है y, y अक्ष होता है और इधर वाला होता है x, ठीक है। तो अक्ष प्रतिच्छेद करते हैं जब x और y दोनों शून्य होते हैं, याद रखिएगा जहां पे जिस बिंदु पे एक दूसरे को काटते हैं x और y, तो वहाँ पे क्या होता है, वैल्यू जीरो होता है। और ये जो x और y का वैल्यू जो होता है जीरो, वो क्रमबद्ध जोड़ी में होता है, इसलिए उसको हम लोग जीरो ब्रैकेट में शो करते हैं। इसका मतलब जोड़ा में, उसको हम किस में शो कर रहे हैं, जोड़ा में। ये निर्देशांक प्रणाली में एक बिंदु को क्या करते हैं, एक बिंदु का निर्देशांक होता है, याद रखिएगा, ठीक है। एग्जाम में फंसाने के लिए आपको जीरो कॉमा जीरो भी दे देगा, तो वैसे नहीं, हम लोग इसको जोड़ा में रिप्रेजेंट करते हैं, तो जोड़ा में सूचित करते हैं, तो यहाँ पे ब्रैकेट लगाना जरूरी है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका ए जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौवालीस नंबर देख सकते हैं, ये क्लास नाइन में भी आप लोगों का रहेगा। तो जो जो बच्चे क्लास नाइन का तैयारी करना चाहते हैं चैनल के साथ जुड़ जाइएगा, एकदम चैप्टर बाय चैप्टर आप लोगों का वीडियो आएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे बोला है ना कि आपको निकालना है कि कौन सा चतुर्थांश होगा। तो देखिए अगर हम लोग यहाँ पे मान को बैठाएं तो यहाँ तो जीरो होता आपको पहले मालूम चल चुका है। यहाँ पे जितना भी संख्या रहती है एक दो तीन ऐसे लिखते जाते वो प्लस पे होता है। इधर वाला भी जो वाई का वैल्यू होता है वो एक दो तीन ये प्लस पे जाता है। लेकिन इधर वाला एक्स का देखिएगा ये माइनस पे जाएगा, किस पे जाएगा, माइनस पे। और इधर वाला वाई का वैल्यू भी नीचे तरफ वाला वो माइनस पे जाएगा। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं अगर पहला चतुर्थांश लेंगे, इसको कहते हैं पहला। पहला में देखिए x वाला किस पे है, x वाला जितना भी संख्या आप देख रहे हैं वो किस पे है, प्लस पे। पहले x को देखते हैं, पहले वाला वैल्यू किसका होता है, x का। दूसरा वैल्यू भी देखिए इधर तरफ का, ये सभी किस पे है, प्लस पे है, यानी y का वैल्यू भी क्या है, प्लस पे। यानी पहला चतुर्थांश दोनों ही किस में है, प्लस में है। दूसरा चतुर्थांश पे चलेंगे तो देखिएगा y, y जो है प्लस पे है, लेकिन हम लोग हमेशा किसको देखते हैं, पहले पहले देखते हैं हम लोग x को, किसको देखते हैं, x को। तो x देखिए किस में है, x जो है माइनस में है, तो यहाँ पे माइनस होगा, और y किस पे है, प्लस पे है, तो माइनस प्लस हो जा रहा है। यहाँ पे देखिए दोनों का x भी माइनस पे है और y भी जो है यहाँ पे माइनस में है, तो x भी माइनस में है और y भी किस में है, माइनस पे है, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग x किस पे है, x जो है यहाँ पे प्लस पे है। ये हो गया तीसरा वाला चतुर्थांश, और ये है आपका चौथा, ये क्या है चौथा, जिसमें x जो है प्लस पे है और y किस पे है, माइनस, y किस पे है, माइनस में है, है ना। तो क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग, पहला वाला जो है आपका दिया चार और दूसरा दिया है माइनस पाँच, तो ये चार तो ठीक है, चार यानी प्लस पे है, ये सही है। और ये सेकंड वाला जो वैल्यू होता है y का होता है, और y का वैल्यू क्या है, माइनस पे है। तो पहला प्लस और दूसरा माइनस, ये कौन सा चतुर्थांश पे दिख रहा है हमको, चौथा चतुर्थांश पे। तो यहाँ पे पहला प्लस और दूसरा माइनस दिया है, तो ये दिख रहा है हमको चौथा चतुर्थांश, तो ऑप्शन नंबर जो डी है यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और बस और कुछ ही क्वेश्चन की ओर चलने वाले हैं, आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा कि इसी तरह से आप लोग और किस किस सब्जेक्ट का चाहते हैं, ठीक है। नीचे देख सकते हैं क्वेश्चन दिया है, बिंदु ए पाँच तीन एक्स का निर्देशांक पूछा है। तो देखिए मैंने आप लोगों को निर्देशांक में बताया, जो पहला नंबर होता है वो किसका होता है, एक्स का होता है। तो नंबर को लिख के चेक कर लीजिए ना, पाँच और तीन। तो किसका निर्देशांक पूछा है? एक्स का। तो एक्स का निर्देशांक क्या है? पाँच है। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब देखिए यहाँ पे भी फिर और एक नंबर दिया है, पहला एक्स दूसरा क्या होता है वाई। तो यहाँ लिख देते हैं नंबर माइनस तीन और माइनस पाँच। किसका पूछा है? वाई का। तो वाई का कौन है? माइनस पाँच। तो ऑप्शन बी जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा माइनस पाँच। चलिए अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन पूछा है यहाँ पे बिंदु तीन कॉमा माइनस पाँच में कितनी रेखाएं गुजर सकती है। तो कोई बिंदु है और जिससे गुजरने का बात करें तो अभी जस्ट हमने प्रूव करके शुरू में बताया था किसी बिंदु से कितनी रेखाएं अगर पूछेगा तो हम कितना भी रेखा अनंत रेखाएं क्या कर सकते हैं उससे गुजार सकते हैं। तो यहाँ पे अनंत जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी जो होगा करेक्ट आंसर होगा। कितनी रेखाएं पूछे तो अनंत होगा। ठीक है, अब देखिए बोला है आगे क्वेश्चन क्या, एक पासे को एक बार फेंकने से प्राप्त परिणाम होगा। तो देखिए पासे को एक बार फेंकने से जो है आप जानते हैं जो लूडो का जो हम लोग खेलते हैं लूडो वगैरह, तो उसमें जो पासा को फेंकते हैं उसमें कितना नंबर होता है? एक होता है, दो होता है, तीन होता है, चार होता है, पाँच होता है, छः होता है, है ना। तो हम जब एक बार फेंकेंगे हो सकता है एक आ जाए कि दो आ जाए, तीन आ जाए, कोई संभावना तो कंफर्म नहीं है ना, क्या आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, एक भी आ सकता है, दो भी, तीन भी, चार भी, पाँच भी, छः भी आ सकता है। यानी कितने संख्या आने की संभावना है, ये छः में से कोई भी संख्या आ सकती है, यानी कितनी संख्या है? छः। ठीक है, तो कितनी संभावना है? छः। तो ऑप्शन जो होगा यहाँ पे आपका सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, पासे में एक बार फेंकने से संभावित परिणाम एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः आ सकता है। तो यानी that means कितने संभावित परिणाम है? छः परिणाम है। ठीक है, एक भी आ सकता है, दो भी, तीन भी, चार भी, पाँच भी या छः भी, कुछ भी आ सकता है। तो छः में से कोई आएगा, यानी छः संभावित परिणाम है, याद रखिएगा। ऑप्शन सी करेक्ट होगी। ये क्लास टेन में आप लोगों को मिलेगा, टेंशन नहीं करना है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर 49 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और एग्जाम में छपने वाला क्वेश्चन है। क्या बोला, जब एक पासे को फेंका जाता है, ठीक है, तो एक पासे को जब फेंका जाएगा तो क्या क्या आ सकता है संख्या? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। लेकिन आगे थोड़ा पढ़िए क्या दिया है, जब एक पासे को फेंका जाता है तो विषम संख्या प्राप्त करने, तो विषम संख्या कितना प्राप्त हो सकता है? टोटल कुल परिणाम तो छः है, लेकिन विषम संख्या प्राप्त करने, प्राप्त का बात बोला है ना, तो विषम संख्या कितनी है? एक है, तीन है और आपका पाँच है। तो विषम संख्या एक पासे में कितनी होती है? तीन होती है। कितनी होती है? तीन। हमको इसका प्रायिकता निकालना है। ठीक है, तो प्रायिकता निकालते हैं विषम संख्या का। संभावित परिणाम कितना था, कितना विषम संख्या है था? तीन, और कुल परिणामों की संख्या कितनी थी? छः। ऐसे प्रायिकता निकलता है ना, संभावित परिणामों की संख्या बटा कुल संख्या। तो तीन एक के तीन, तीन दूनी छः, कितना आएगा? एक बटा दो आंसर होगा। एक बटा दो कहाँ दिया है? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देख सकते हैं क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर पचास, एक थैले में चार लाल एवं तीन पीली गेंदें हैं। ठीक है, थैले के अंदर बिना देखे एक गेंद निकाली जाती है, तो लाल गेंद प्राप्त करने की प्रायिकता होगी। तो लाल कितना दिया है? लाल आपका है चार और पीला है आपका तीन। ठीक है, तो क्या निकालने का?
पी लाल निकालने का प्रायिकता, टोटल चार और तीन मिलाएंगे टोटल कितना गेंद है सात, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जिसको निकालने बोला है उसको ऊपर लिखते हैं, क्या नि, किसका निकालने बोला है, लाल का। लाल कितना है भैया आपका, लाल है आपका चार, तो ऊपर में चार लिखेंगे और कुल जो टोटल होगा उसको नीचे लिखेंगे, यानी आंसर क्या आएगा चार बटे सात। तो चार बटे सात कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए जो दिख रहा है वो करेक्ट है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन एकदम डेफिनेटली पूछा जाएगा एग्जाम में, एकदम आप लोग नोट कर लीजिए इस चीज़ को, ठीक है। ऐसे दो क्वेश्चन एकदम पूछा जाने वाला है। पचास का पचास क्वेश्चन मैंने काफ़ी डीपली तरीके से आप लोग को एक एक चीज़ को बारीकी से बताया। जो बच्चे लास्ट तक देखे होंगे उनको समझ में आ चुका है कि मैथ कितना बेहतरीन सब्जेक्ट है, उसको जितना समझेगा उतना आप लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर होते जाएगा। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो आपसे को अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा है तो प्लीज़ फीडबैक दीजिए ताकि मैं क्लास एट के लिए और भी धुआंधार वीडियोस लेके आऊँ जब तक आप लोग का एग्जाम रहता है। उसके बाद क्लास नाइन में तो एकदम गर्दा उड़ा दिया जाएगा, ठीक है। तो जो भी सब्जेक्ट में दिक्कत होगा, जो भी चीज़ प्रॉब्लम होगा, बिल्कुल नीचे कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, क्योंकि इसके बाद एक से एक धाकड़ वीडियो आने वाली है। तो आशा करते हैं दोस्तों आज का वीडियो आप सबको पसंद आया होगा, और पसंद आया तो बिल्कुल लाइक शेयर कमेंट करना ना भूले। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।